गुड मॉर्निंग गाइस, सुबह के बज रहे हैं साढ़े पाँच, मौसम बहुत अच्छा है। तो मैं सुबह के साढ़े चार बजे उठ गई थी, लेकिन टहलने चली गई थी छत पर और फिर वहाँ पर मैंने व्लॉग नहीं शूट किया। तो एक साइड पर मैंने पानी गर्म रख दिया था, अब मैंने चाय रख दी है सबके लिए। तो ये चाय बन के तैयार हो जाएगी। ये मेरा डॉग है, ये सुबह सुबह ज़रूर किचन के बाहर आ जाता है, अंदर भी आ जाता है, क्योंकि ये थोड़ा सा मीठे खाने का शौकीन है और इसके लिए फ्रूट केक स्पेशल आता है। ये देखिए, ये फ्रिज के पास ही पड़ा रहता है। तो मेरी चाय बनकर रेडी हो गई थी, मैंने ये चाय पी ली है और मैंने रात को बर्तन साफ़ कर दिए थे। सुबह उठकर जो भी चाय के बर्तन है वो साफ़ किए हैं। ये मम्मा बना रहे हैं सब्ज़ी आलू गोभी की, क्योंकि आज श्राद्ध है दादाजी का और हमारे पंडित जी खाना खाने आएँगे तो सब्जियां बनेंगी, खीर बनेंगी। इसी कारण से आज तो और जल्दी काम करना पड़ेगा। और फिर ये देखिए सब्ज़ी को तड़का लग रहा है। ये बन रही है हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी, बहुत अच्छी सी और ग्रेवी वाली। ये लड्डू गोपाल सोए हुए हैं, ये देखिए बिल्कुल आराम से नींद ले रहे हैं। इनको मैं इस तरह से सुलाती हूँ। और फिर मैं जब सब उठ गए थे तो जल्दी जल्दी से ये भी अच्छी तरह से मैनेज करके रख दूँगी, तह लगा दूँगी इसकी और सभी बेड की चादर साफ़ कर दूँगी, क्योंकि ये इतना भी मतलब टाइम होता है। हमने टाइम दिया हुआ है पूरे आठ बजे का पंडित जी को और उससे पहले मुझे सफाई भी करनी है और सब काम अच्छी तरह से निपटाने हैं। जो काम हम ग्यारह या बारह बजे तक करते हैं या दो बजे भी बज जाते हैं कभी कभी, तो आज वो काम पूरे आठ बजे तक निपटाने हैं। तो दूसरे कमरे की भी मैंने भी चादर साफ़ कर दी है और फिर कपड़े मैंने कल धोए थे, इसी कारण से मैं आज बेड पर रख दिए हैं और ये मैं झाड़ू लगाने लगी हूँ। काम सारा हम अपने आप ही करते हैं, कोई हमने मेड नहीं लगाई, क्योंकि जितना काम अपने हाथों से हो जाए बहुत अच्छा होता है और संतुष्टि भी होती है। जल्दी जल्दी से काम निपटा लेती हूँ क्योंकि काम बहुत टाइम होने वाला है। यहाँ पर मैं बात करने लग गई थी मम्मा से, इसी कारण से रुक गई थी। आप भी इस तरह से जल्दी जल्दी से काम निपटा लीजिए करिए। हाँ, कभी ऐसा होता है जब कभी किसी की फैमिली होती है, बच्चे होते हैं, वो इतनी जल्दी काम नहीं निपटा पाते, लेकिन जितना चाहे हो उतनी जल्दी जब हम उठेंगे तो उतनी जल्दी ही हमारा काम निपटेगा, नहीं तो बहुत देर हो जाती है और धूप भी इतनी आ जाती है, काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। ये देखिए मेरी मटर पनीर और आलू गोभी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। फिर मैंने साफ़ सफाई करके अच्छी तरह से पोछा लगाकर और अब मैंने जोत बत्ती कर दी है। ये मेरा मंदिर है, आप देख लीजिए। ये माता चिंतापूर्णी की मूर्ति है, बहुत अच्छी लगती है। ये पापा लेकर आए थे। और ये गणपति जी जब या आ, आ, जब इस बार हमने विसर्जना की थी, स्थापना की थी सॉरी, तो तब ये साथ में बैठाए थे। तो बाद में मैं बाजार मार्केट गई थी अपनी फ्रेंड के साथ, तो वहाँ पर मैंने थोड़ा सा कोई सामान लेना था वो लेने गई थी। घर आते ही मैं आपको एक रेसिपी दूँगी। बहुत अच्छी सी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करना। और मैंने दी है वो मैक्रोनी वाली रेसिपी। ये देखिए, मैक्रोनी को सबसे पहले बॉईल कर लेना है। और फिर जब आप बॉईल कर लेंगे तो अच्छी तरह से ये मेरी मैक्रोनी बॉईल हो चुकी है। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें आप अगर आपके पास प्याज, अगर आपके पास कोई शिमला कैप सॉरी कैप्सिकम या शिमला मिर्च एक ही बात है, तो कलरफुल नहीं है तो आप मत डालिएगा, आप उसकी जगह पर टमाटर भी डाल सकते हैं। पनीर डाल लीजिएगा, धनिया डाल लीजिएगा, उसे मिक्स कर लीजिए। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ की है, नमक यूज़ किया है, बस ज़्यादा मसाले मैं नहीं यूज़ करती। ये मैक्रोनी मैंने जब बॉईल की थी तब मैंने बॉईल करने वक्त मैंने इसमें थोड़ा सा तेल और नमक डाला था। जब बॉईल हो चुकी थी तब भी मैंने इसमें थोड़ा सा तेल डाला था। तो मैगी मसाला ऊपर से डाला है, तो ये वैगनर डाला है, तो ये मेरी मैक्रोनी बनकर तैयार हो गई। तो अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय।